सब्सक्राइब करें किचन विद्रियाना को और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले लेटेस वीडियो पाने के लिए किचन विद्रियाना में आपको इस तखबाले आई आज हम आपको खश खश का हलवा बनाना बताते हैं जिसके लिए हमने 50 ग्राम खश खश लिये हैं और 50 ग्राम ही नारियल लिया है यह दोनों चीज़े हम पेश लेंगे आप चाहेंं तो ग्राइंड करें हम इसको सिल्प पर पीशेंगे यह देखें और इनको दोनों का कॉंटर्टिटी आप अपने हसाब से भी बढ़ा सकते हैं इनकी यह देखे हमने पीस लिया है इसका यह सा हमने पेस्ट बना लिया, इसको ज्यादा पतला नहीं करना है, क्योंकि हमें भूनने में दिक्कत आएगी, यह हमने देसी घी लिया है, और इसको हमने हलका सा गरम किया है, और इसमें जो हम ड्राइफूट डालेंगे, वो पहले फ्राई करके निकाल लेंगे, यह जब तक यह दानेदार नहीं हो जाता है इस तरह चलाते हुए इसको आपको लगातार भूनना है फिलेम लो ही रखेगा ज्यादा हाई फिलेम पर इसको नहीं भूनेगा और यह 100 ग्राम हमारी शकर है आप कम मीठा अपने हिसाब से कम यह जादा कर सकते हैं और यह हमारा आदा कप दूद है और यह आदा टी स्पुन इलाची का पॉडर है इनको डालने के बाद हम खुब अच्छे से इसको पका लेंगे यह देखें जब तक यह घी नहीं छोड़ देता और इसमें अब यह तयार होने लगा है यह घी छोड़ने लगा है अब इसको हम चलाते हुए बराबर इसमें ड्राइव फूर्ट आप अपनी पसंद से अभी चाहें तो अभी डालें उपर से चाहें तो उपर से डालें हमने एक कुछ शेनारियल और जो ड्राइव फूर्ट से हमने लिए थे वह सब हमने डाल दिये गी इसका अलग हो गया है बलकुल और यानिकि यह तैयार हुगया है आई हैं हम इसको निकाल लेते हैं इस तरह 20 अप खंच का हलवड़ा बनाकर आप जरूर देखे ये बहुत फाइदे मंद होता है बहुत मुफीद होता है इसके बहुत फाइदे है इस तरह 20 अप ही हमारी वीडियो बनाकर 2 आपको बहुत पसंद आईगी अ